Hello Doston, welcome to TECHSUP TOOLZ। तो गाइस, आप लोगों का बहुत ज़्यादा डाउट्स आ रहा था कि भाई हमें ये बताओ जो रील्स फीचर है इंस्टाग्राम पे, उसमें दूसरे की वीडियो में जो म्यूज़िक होता है वो अपनी वीडियो में कैसे करें। तो आज की वीडियो में मैं यही बताने वाला हूँ कि आपको दूसरे की वीडियो का म्यूज़िक अपनी वीडियो में कैसे यूज़ करना है, और साथ ही साथ ये भी बता दूंगा कि रील्स जो फीचर है उसमें कहाँ पर म्यूज़िक मिलेगा और कैसे म्यूज़िक ऐड करना है। तो सबसे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें और नोटिफिकेशन बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि सबसे पहले वीडियो मिले आपको। और दोस्तों, मैं इंस्टाग्राम के बहुत ज़्यादा ट्यूटोरियल्स लाने वाला हूँ, रील्स जो ऑप्शन है, तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो गाइस, डिस्कवर वाले ऑप्शन में आपको काफ़ी ज़्यादा वीडियोस मिल जाएंगी जिनके नीचे रील्स लिखा होगा, तो उस वीडियो पर आपको क्लिक कर देना है। उस वीडियो पर क्लिक करने के बाद इन्होंने जो म्यूज़िक चूज़ किया होगा वो यहाँ पर शो कर रहा होगा। तो ऑडियो के लिए आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस खुल जाएगा। इनकी जितनी पोस्ट होंगी वो यहाँ पर दिखाई देंगी और ऊपर जो इनकी ऑडियो होगी वो यहाँ पर शो करेगी। अगर आप इस ऑडियो को सुनना चाहते हैं दोबारा तो यहाँ से सुन सकते हैं। अगर आप नहीं सुनना चाहते हैं, डायरेक्टली यूज़ करना चाहते हैं, तो आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिख रहा होगा यूज़ ऑडियो का, तो यूज़ ऑडियो पर आपको क्लिक कर देना है। तो यूज़ ऑडियो पर क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस खुल जाएगा। यहाँ पर आप क्लिक करके वीडियो बना सकते हैं। तो गाइज़, यहाँ पर तो एक टॉपिक कंप्लीट हो जाता है कि दूसरे की ऑडियो अपनी वीडियो में कैसे यूज़ करनी है। अगर आपको एक ओरिजिनल सॉन्ग या कोई भी ऑडियो यूज़ करनी है तो आपको सिंपली यहाँ पर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस खुल जाएगा। यहाँ पर आपको म्यूज़िक का ऑप्शन दिख रहा होगा, म्यूज़िक वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पर आपके सामने काफ़ी ज़्यादा songs आ जाएंगे। जो सा सॉन्ग आप चूज़ करना चाहते हैं वो यहाँ से कर सकते हैं। अगर आपका सॉन्ग यहाँ पर नहीं दिख रहा है तो आप इसे सर्च भी कर सकते हैं। उसके बाद अगर आप सॉन्ग को कैटेगरी वाइज चूज़ करना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको ब्राउज़ पर क्लिक करना होगा। ब्राउज़ पर क्लिक करने के बाद आपके सामने काफ़ी ज़्यादा कैटेगरीज आ जाएंगी। लव की आ जाएगी, फैमिली की आ जाएगी, जो सी कैटेगरी आप चूज़ करना चाहते हैं वो यहाँ पर आ जाएगी। अगर आपको एक पर्टिकुलर कैटेगरी के और भी songs देखने हैं तो आपको सी ऑल पर क्लिक कर देना है। अब गाइस, अगर आपको जिस सॉन्ग पर वीडियो बनानी थी वो मिल गया है तो आपको सिंपली उस सॉन्ग पर क्लिक कर देना है। तो जैसे यहाँ पर मैं मेमोरीज़ पे क्लिक कर देता हूँ। मेमोरीज़ पर क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस खुल जाएगा। नीचे की तरफ एक स्केल आ रही है, यहाँ पर आपको चूज़ कर लेना है कि आप सॉन्ग के किस पार्ट की वीडियो बनाना चाहते हैं। सेलेक्ट करने के बाद आपको डन पर क्लिक कर देना है। डन पर क्लिक करने के बाद आपका कैमरा जो है वो ओपन हो जाएगा। दोस्तों, अब मैं आपको एक अपडेट दे दूं कि हमने TECHSUP TOOLZ का एक अकाउंट इंस्टाग्राम पर भी बना लिया है, तो यहाँ पर आप हमें अपने डाउट्स मैसेज कर सकते हैं। और दोस्तों, मैंने रील्स पर काफ़ी ज़्यादा वीडियोस बना दिए हैं और भी आने वाली हैं, तो उसके लिए जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आपने पिछली वीडियोज़ नहीं देखी हैं तो जल्दी से चैनल पर जाके देख लीजिए। Thank you so much for watching this video and thank you so much for supporting my channel. जय हिंद, जय भारत।